एवीपी आज बीसी ऑफिस के बाहर जो धर्णा प्रदर्शन कर रही है उसका जो में इश्य है वो यह है कि हिमाचल प्रदेश में जिस प्रकार से कानून विवस्ता भी गड़ती जा रही है हम देखते है कि पिछले तीन दिन पहले ही पालमपूर में एक लड़की के ऊपर जो है वो जानलिवा हमला किया जाता है और जहां पर हजारों लोगों की आवाजाही रहती है एक ऐसे स्थान पर जहां पर उस व्यक्ति को रोका जा सकता था परन्तु कोई उसे रोकता नहीं है और वो उस पर continue हमला करता रहता है तो ऐसी स्थिती में हम देखते हैं कि आखी ये हिमाचल की क्या स्थिती होती जा रही है आए दिन हिमाचल में अनिक घटना सामने आती है तो आखीर ये हिमाचल में चल क्या रहा है पालंपूर में ये एक और घटना भी सामने आई थी दो-तिन महिने पहले कि वहाँ पर जमीनी विवाद को लेकर गोलिया चल रही थी तो आखिर हिमाचल में इस प्रकार की स्थिती पैता क्यों हो रही है क्या लोगों को कानून का डर नहीं रह गया है आखिर अपरादी घटनाएं इतनी बढ़ क्यों रही है और हिमाचल में इस प्रकार की अपरादी घटनाओं घटनाओं होने का जो है वो कारण क्या है हम यही जानना चाहेगे और जो प्रदेश सरकार है वो इन घटनाओं को रोकने के लिए आखिर क्या कदम उठा रही है और आज का ही अगर हम न्यूस पेपर खोल के देखें तो हम देखते हैं कि आज जो है वो नालागड में महिला को जो है वो दो मंचलो द्वारा अगवा किया जाता है और बद्दी में एक जो है वहाँ पर गोलियां बरसाए जाती है गोली कांड होता है तो आखिर हमाचल प्रदेश में ये बिगड़ती कानून व्यवस्था का क्या कारण है सरकार इस विशे पर क्या कदम उठा रही है आए दिन हमाचल में ऐसी घटना है क्यों घटित हो रही है हमारा में अगशे यही है कि सरकार इस विशे पर जो है वो कड़ा संग्यान ले और साथ ही साथ इसके लिए सक्ट से सक्ट कानून बनाए जाए ताकि कोई भी अपरादी घटना को करने से पुर हजार बार सोचे और उसकी किसी भी अपरादी घटना को करने से पहले उसकी रूह का आपनी चाहिए कुछ ऐसे कड़े नियम बनाए जाए